वाहिकुर्ची का खलसा वाहिकुर्ची की फते गुरुप्यारों काफी दिना तो चल रही चबजी सहब ते वीचार ता अच आखरी पाग है अजी दी वीड़ कि जबजी सहब ती आखरी स्लोक ती वीचार है जिसनों गुरु सहब ती करपनल समजन दे निवाणी कोशिश करांगे गुरु प्यारों यह जो जिन्ने को वचार हुण तक हुए है यह एक बहुत ही निकीजे चालसी गुरु से अब दि बानी देंदर अजित हो यह यह बहुत कुछ जानना भागी है यह जिन्ने जानन एतां बहुत थोड़ा जानना है अजेता लगदा है कि कुछ भी नहीं जाने है अजेता होर डुंगाईट जान दी लोड़ है तो गुरू सहीब किरपा करन अग्गे तो यह अपनी सेवा लेंदे रहाएं अते अपनी बानी देनाल अपनी हुकम देनाल जोड़ी रखन दा गुरू प्यारो आओ जब जी सेम दा जो आखरी सलोक है उसनों गुरू सहीब किरपा देनाल समझन दी कोशिश कर दे हैं जिसती पहली तो कि अंदर गुरू सहीब फरमां दी हैं के सलोक पवन गुरू पानी पिता माता तर्त महत पवन गुरू बारे बहुत सारे विद्वाना दी वाकवा कराये है कई सारियां विचारहन पर असी सिर्फ ओही विचार लें दी हां जो प्रभैसर साब सिंग जिन लई के जिवें गुरू मनाली जिरूरी है जिवें गुरू तो बिना मन दी मोत है जमें गुरू तो बिना मन बे अकल रहनदा है मेला रहनदा है मर्या होया रहनदा है इंज हवा है पवन है पवन तो बिना शरीर मार जान दी हैं तो पवन इस तो बिना इंसान जी नहीं सकता इंसान ता कि इस तो बिना ये ब्रहमंड भी कुछ नहीं है गुरु से हमने बाड़ी अंदर बड़ा ही प्यारा फर्माया है के पवन जो के इस ब्रह्मंड दा सब्तों पहला तत है उसनों अकालपुर्ख ने सब्तों पहला बनाया साच्चे ते पवना पया, पवने ते जल होई, पाव अकाल पुरक तो पवन आये ते फिर पवन तो जल बनेया सो हवा बिना संसार नहीं हवा बिना कोई शब्द नहीं सुनया जा सकता हवा बिना सान लिया जा सकता हवा पाव गैसा तो ही पाव बनके फिर पानी बनिया इसलिए गुरु से अब जिते पवण नू गुरु फर्मारी हैं उते पानी नू पिता क्योंकि पिता तों ही पैदावार होई पानी नाल ही हर्यावल होई पहला पानी जीव है जित हर्या सब कोई अधि नाल ही पैदावार होई सब तों पहली अकाल पुर्ख ने पैदा कीतू है पैदावार है यही जरूरी तातहन अज संसार अंदर गुरु प्यारों खराब हवा कारण, खराब पानी कारण, खराब तर्थी कारण लखा लोग हर साल मरदी हैं क्यों क्योंकि इसनों परदूशित असी सारे ने रलके कीता जे असी सारे आपो अपनी जिम्मेदारी अजे भी समझ जाए ये ता हवा पानी ते तर्थी नों बचाया जा सकता है पर ए तद ही बचनगेज इना नों समझ जाए कि इस साडेली किन्ने जरूरी हैं सो जिमें गुरु मनाली जरूरी है गुरु से फरमादिहन इंज हवा श रात दोई दाई दाया खेलने सगल जगत हवा पानी ते तर्थी तो बाद जो अकाल पुर्क ने जीवले सब तों प्यारी दाद देती वसी सूरिच सूरिच नाल ही पोदिया दीचे जान पेंदी है रोशनी नाल ही इनसान सो कामकार करदा है अते सूरिच ते तर्थी दे अच्यानों खडाउंदे हन। इंज ही दिन ते रात हन जो जीवानों खडाउंदे हन। दिन मेले इंसान कामकार अंदर लगा रहेंदे। कदे कोई कम कदे कोई कम ए दाया इंज जीवानों खडाउंदा रहेंदे। अते रात मेले जिमें दाई लोरी सुना के बच्चा स्वा दिन अतिरात दोवें खड़ावा ते खड़ावी हन सारा संसार खेड रहा है। अकाल पुरक ते दर ते जो के सब्धें अंदर है अकाल पुरक ने गुरुब्यरु कैसा सोना इंतजाम हर जीवले कीता है जे उनलेई साँ दिती, पवण दिती, बेड़ लेई पाणी, रहल लेई तरती, काम कार कर लेई दिन अते सोओ लेई रा दिती चंगे कर, क्योंकि जय हो जय करम इनसान करता है, उस्ता लिखा उस्ता णिया नालो नाल हदूर अंधर पाव अपड़ी आप दें अंदर हुंदा चला जानता है जिमे कैसी पेलना पंच खंड़ा अंधर तर्म बारे जानया कि तर्म की है के वे सारा ब्रहमंड तर्म अंदर चलता है के वे हर जीव उस अकाल पुर्क दे तर्म अंदर है सु तरम न्या हरेक ले एक है हर क्वोई इस्थियंदर है आते जया हो जया करदा है ऊप ठालनदेग्य वाहर जया फ्ल पालन देता गुरू से फरमाद रहन गे तरम दा मालक अकालपुर्क हरेक मन अंदर बैठा नालो नालं चंग्याई बुर्याईदा नियाएं करदा जा रहा है पाव जीवां द्वारा कीते जानदे चंगे बंदे कमानु अकाल पुर्खदा कुदर्ती तर्म इंसाफ तराजु रुजानना पुर्खदा तोलदा है अधे नाल ही गुरु से फर्मादेहन के कर्मी आपों आपने के नेड़ा के दूर। तो ये खुदर्त नार्विगार करके इंसान अपने पैरांते आपको हाड़ी मारे हावा पानी नो बरबाद करके अपने आउन वाले बच्चान दे गाले कुट रहा है तक गुरु से अब सानो सुधारन ले सानो समझान ले सानो सिद्धे रह पान ले फर्मादेहन के आप आई कर्म चंगे कर पलाई कर चंगे आई कर खोदनो सुवार कुदर्त नो बचा गुरु प्यारों उन जिता हर एक इनसान अजाद है जो मरजी कर सकता है चंगा भी कर सकता है बुरा भी कर सकता है पर जो भी करेगा उसता फल अंदर नालो नाल मिलदा चला जाएगा जे कर्म चंगे होनगे जे मन गुरु द्वरा सिफ्त सला नल जुड़िया होएगा जे मन रभी गुणाच जिवेगा ताँ ओ कुदर्त नल जुड़िया रेगा ओ अपने आप नल जुड़िया रेगा ओ अकाल पुर्क नल जुड़िया रेगा सच नल जुड़िया रेगा अनन्द चरेगा कंदर फर्मांदे हैं के आप पो अपने कीते होई करमा दे अनुसार कई जीव अकालपुर्क दे नेड़ी हो जांदे हैं अते कई अकालपुर्क तो दूर हो जांदे हैं सो दूर अकालपुर्क नहीं होंदा बलके ओ होंदे हैं जो बुराई तरा चोल लेंदे हैं जो माननू जो गुरु तो दूर होके माननू दूशित कर लेंदे हन। इसलिए गुरु सहब वार वार सानू समझा दे हन के ऐ मना वापस परत, नाम नड़ चोड, रब नड़ चोड, होकम चेतोर जेवें के अगली तो कंदर गुरु सहब किरपा कर दे हन के जिन्नी नाम त्याया गये मशक्कत काल जिन्नी पाव जिनाने नाम नो त्याया है, जिनाने अकाल पर्खनो सिम्रे है, जिनाने उस्ते गुनानों जीवे हैं, ओ अपनी मेनत सफल कर गए हन। गुरु प्यारो मेनत सिरम एक करना ही पेने है। जे में कुछ पान लई अन तक मेंट करनी पेंदी है इन जे ही जे मनने सफल होना है पवजलतो पार जाना है साचता हिस्सा होना है ता मननों में मेंट करनी पेंदी है रोज मेंट करनी पेंदी है मन ते लगे विकार दूर करनी पेंदी हन गुरू दी बानी नाल मन अंदर ग्यान दा चानन करना पेंदी है जिननी जादा मेंट करेगा उनना वद खिडेगा उनना वद अनंद नाल परेगा उनना वद सकूँच रहेगा उनना वद उस दा मन अका पुर्ग दा नाम सिम्रिया है ओ अपनी मेनत सफल कर गेहन सो आओ मेनती बनिये शरीर वल्लोंवी मन वल्लोंवी अते जो मेनती हो जान्द है जो प्राप्त कीते ग्यानते मेनत कर दें जो बाने नू विचार के उस अनुसार जून्द है ओ आपना मुक्त हुंदा ही है नालो ख केती चुटी नाल। चुटी पाव मुक्त हो के सो गृरु सेंब किरपा कर दे हन के जो अकाल पुर्ग दे नाम नल चुड़ी हन जिनाने एक उंग कार नू गाया सुनेया ते मन्या है जिसने मन दे मैल नू नाम नल तोया है जिसने तरम, ग्यान, सरम, करम ते सच खंड दी पशाने आए जिनाने मन अंदर ली कूड़ दी पारदूर कीती है उनादी मुक उजली हो जान्दी हन रभी नाम दे चानन नल चमक पेंदे हन उनादी मन अनन्द नल पर जान्दी हन अथे ओ मन कल्ले मुक्त नहीं हुंदे जो वी होर मन उनादी संगत चान्दी हन ओ वी मुक्त हो जान्दी हन उनादी कूड़ दी कंद वी टै जान्दी है ओ वी विकारां तो मुक्त हो जान्दी हन सो जो जबजी सहब दी बानी नो पड़दा है समझ दा है मन अंदर वसाउंदा है ओ सिर्फ अपना ही पलाली करदा ओ वो सिर्फ अपना आप ही ने स्वारदा बलके खोरा अंदर वी चानन पैदा कर देंदा है। गुण मालक ने बक्ष हन उनानों जी सकी अते जिन्दगी दे सफर नों जीवन मनोरत नों पूरा करके जा सकी इंजना होए के लोक मरन ते कैन के पूरा हो गया नहीं। और भी कई जीव उना दे संगत विचर है के कोड़ दे पाल टा के माय दे बंदना तों अजाद होचान दे हन। ता एसी जबजी सेब्दे सलोग दी संग के विचार गुरु प्यारो गुरु सेब्दे बानी अन्ने महान है कि इस अंदर जिन्ना डुंगा जाईए। अन्ही होर समझ मिल दी है उन्ना होर मन तकडाते समझ वाला हुंदा है ता जिन्ने को चाल सत्कुर्दी किरपाना लगी उन्ही के विचार आप सब्दे सामने रखी है अते मैं जान दा हां कि ए विचार कोई पूरण विचार नहीं है। इस अंदर बेंत गलती है हन उन्न ता यह हन जिसनो सत्कुर्दी सची पाशाजी जान दी हन अते ओ मन जान दी हन जो जाग दी हन मेरी ता सत्कुर्दी शिरी गर्ण सेब जगी अर्दास है के गुरु महराज अगे तूं होर समत बक्षो होर गुनानल बननों शिंगारो ता जो जबजी सहीब नों अते होर बाणयानों होर सोखे तरीके नाल मन समझ सके ना सिर्फ समझ सके बलके उसनों जीवे ता जो मन साचदा हिस्सा हो सके ता जो मन नाम नो त्या सके ता जो मन एक नाल एक हो सके ता इस पूरी विचार अंदर जो जो गलते होई हैं उसलिए मैं शिरी गुरु गुरान सेब जीतों अते आप सब तों किमादा जा चखा अते सथ गुरु जी दा वार वार तनवाद भी करदा हाँ जो गुरु सेब ने इस सेवा करनदा मोका देता बाल देता अते अन्य प्यारी बाणी रबी पाणी पढ़न समझन ते जी उन्दा मोका देता तनवाद अते आप सब गुरु प्याराँ दवी से विचारनों सुना ली बहुत बहुत तनवाद होई आप पूलना चकांदी किमा वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फते